जैश्याराम बंधों आपके अपनी परिवार हिंडू रिष्वल चैनल में आप सभी भाई बहनों का माताओं का और जो भी बड़े छोड़े सभी का स्वागत है दीपा वाली की लाग लाग करोनो करोनो सुब कामना है दीपा वाली के दिल में पिसे दखना आप सबसे प्रयास करूँगा कल रात में जारा रात्वा बार रात्वा एक बज़े लाइब आकर के मांगूंगा वह आप आओंगा नहीं आप आओंगा वह रामदी जाने बात की बात है और हमारे परिवार की एक सदस्या जो हमारे मित्र है और मुंबई फिल्म इंडिस्ट्री की एक सम्मानित अबनेत्री है और मिलाशर्मा जी उनके घर में मा के सेवा के लिए और जो है जेज़े शियरा हमको बहुत अच्छा लगा हमने गाज़े यहीं से माताजी की सेवा करने के लिए कुछ निवेदत करदूं कई भाई बहनों ने पूचा है गुरुजी जो मैं झाडू लेकर आए हूँ नमक लेकर के आए हूँ फन सबका में क्या करूं बहनों क्या करना है किषा तो में अगर आप दो कोड़िया लेकर के आए हैं तो एक ओड़ी और एक गोम्ति चक्र और एक कमल का भीज, इसको कमल काखडी भी बोलते हैं, कमल गत्ता भी बोलते हैं, गलस के अंदर आपको अरपन कर देना हैं. दूसरा जो है कमल का बीज, कोडिया और गोमती चक्र माताजी के चर्णों में अरपन कर देना है जाडू को भी जैसे वहाँ बगल में ही फ़ड़ा सा डिस्टेंस पर जो है वो भी लक्षमी के विशेश दासी के रूप में रहती है जिस घर में भरा रहेगा, वहीं तो दिन-दाद सफाय होगी जहां कुछ रहेगा यैं नहीं जे जैसे याराम, तो अच्छी तरह से सफाय हो तो वहां पर जाडू का पूजा करना है और किचन में, किचन में पूरव अध्वा पश्चिम दिशा में जहां पश्चिम बरुन का स्थान होता है, वहां पेह जो है, यहां पूजा में नमक के लिए नमक उपर भी चढ़ा दीजेगा, जब मा के उपर चढ़ाईएगा, बाद में जाडू को चढ़ाईएगा, और न अगले जिनों यह सब उठापन नहीं करना चाहिए, मंत्र से प्राता विशार्जन करना चाहिए, स्वयम विशार्जन कैसे करें, इस लिंग को देख करके आप जान सकते हैं, कर सकते हैं, तो पुना दीप वाली की बहुत-बहुत शुकामना है, आप सभी को और हमारे जगर सभी देश वास्यों के जीवन में मातारानी की किरपा बनी रहे, सभी का जीवन आनंद हो, और जो भी अपने सनातन धर्म से जुड़े हैं, चाहिए कनादे में हैं, चाहिए मारे यूके में हैं, चाहिए पाकिस्तान में, चाहिए नेपाल में, जहां जहां भी लोग हैं, मह प्रिवा संकरकं बोले